नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। मैं हूं अभिषेक मिश्रा। कल JDU के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष prashant kishor ने एक बयान दिया है और उस बयान के बाद बिहार की सियासत गर्मा गई है। एनडीए के अंदर खाने गर्माहट बढ़ गई है। तो पहले आपको बता देते हैं कि prashant kishor ने बयान क्या दिया है। prashant kishor ने 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर यह बयान दिया और कहा कि एनडीए में सीटों का बंटवारा 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव से पहले उसी तर्ज पर होगा जिस तर्ज पर 2010 में हुआ था, यानी कि 2010 में सीटों का जो फॉर्मूला था वही फॉर्मूला 2020 में भी होगा। 2010 में बीजेपी को 101 सीटें मिली थी और JDU 141 सीटों पर चुनाव लड़ी थी। तो जाहिर है इसी आधार पर एनडीए में सीटें बटेगी, prashant kishor ने यह कहा था। और prashant kishor ने यह भी कहा था कि चूंकि अब एनडीए में लोजपा भी है, इसलिए JDU और बीजेपी मिलकर तय कर लेंगे कि लोजपा को कितनी सीटें देनी है। लेकिन इन बयानों के बीच में एक और बड़ा बयान prashant kishor ने दिया था और उन्होंने ये कहा था कि JDU बड़ी पार्टी है, उसकी भागीदारी बड़ी होनी चाहिए। इस बयान के बाद बीजेपी कह सकते हैं गर्म है और prashant kishor के बयान पर बीजेपी का पलटवार सामने आया है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने मोर्चा संभाला है और संजय जायसवाल ने JDU से दो टूक लहजे में यह सवाल पूछा है कि JDU को बताना चाहिए कि क्या prashant kishor का बयान पार्टी का आधिकारिक बयान है और क्या prashant kishor पार्टी के शीर्ष नेतृत्व हो गए हैं। बड़ा सवाल किया है, बड़ी बात कही है JDU बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से उनका ये बयान सामने आ रहा है और जाहिर है डॉक्टर संजय जायसवाल का ये बयान, ये सवाल ये बता देने को काफ़ी है कि prashant kishor के बयान के बाद एनडीए में गर्माहट किस हद तक बढ़ गई बढ़ गई है और कितनी तलखी पैदा कर दी है prashant kishor के इस बयान ने। देखना होगा इस पर आगे और भी क्या बयान सामने आते हैं, लेकिन मौजूदा स्थिति और परिस्थिति यही है कि prashant kishor ने 2020 के सीटों के बंटवारे को लेकर एक बयान दिया और ये कहा कि JDU बड़ी पार्टी है, उसकी भागीदारी बड़ी होगी, फार्मूला 2010 वाला ही होगा। और उस बयान के बाद बीजेपी के अंदर खाने गर्माहट बढ़ गई है, एनडीए के अंदर खाने गर्माहट बढ़ गई है। खुद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष JDU से यह सवाल पूछ रहे हैं कि पार्टी बताए, JDU बताए कि क्या prashant kishor का बयान पार्टी का आधिकारिक बयान है और क्या prashant kishor jdu के शीर्ष नेतृत्व हो गए हैं। तो जाहिर है गर्माहट बढ़ रही है और prashant kishor के बयान का असर हुआ है। इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।